हेलो फ्रेंज विल्कम बैक टू मैं चानल आज मैं आप लोग के साथ कुछ सेयर करना चाहती हूँ मैं उसकी हलका से तैयारी करके रखिए मैं आज राजस्तनी जो चतनी होती है वो मैं बनाऊंगी यह चतनी मेरे लिए बहुत असान रहता है जब पीजा पास्ता बगरा कुछ बनाती हो ना इस चतनी का मैं यूज करती हूँ तो मैं इसके लिए पहले जो कस्मेरी मिर्च है उसको भीगा के रखिए हूँ और इसके लिए लशन चाहिए और दही चाहिए तीनी चीज़ और एक बर मैं बोलती हूँ क्या क्या मुझे चाहिए यह जो दही है दही चाहिए इतना नहीं चाहिए एक कट्रोड़ा होने से हो जाएगा और यह तीन लसुन और मैं यह जो कस्मेरी मिर्च में शुविश भीगा के रखती है यह तब तक मैं लसुन को छील लेती हूँ और मैं लेशन को थोड़ा सा चील लेती हूं इसके बाद आती हूं आपको के पास यहां पर मैं बड़ा बड़ा लेशन लिया क्योंकि मेरे पास मैं ओडर किया था तो यह आया इसलिए मैं इसको यह उसको करूंगी छोटा लेशन होने से जादा टेस्ट बनता है तो कोई बात नहीं बड़ा आ गया कोई बात नहीं फिर मिलती हूं इसके लेशन मैं छिल लिया पूरा लेशन को आप इतना हो गया इतना लेशन और इतना मेर्च तो फिल चल के रखती आप लेशन को फिर आप मैं बनाते हूं पहले लेशन को पीछ लेती हुँ एक साथी करता है मेरा ओल्स्फिक करते लिए पीष्लेटर दो कि में ज़ए हैं पहले लेशन को वह किसने हो कि इतना लशुन में पीशा अभी इतना नहीं हुआ तो जबा है तो मैं कुरोशेश में मिर्थ भी दावरोगों में पहले मिर्च को अच्छी तरह से धो के फिर भीगाया तो कि यह पानी भी मुझे चाहिए यह जो कश्मीरी चीली है रेट चीली इसको मैं पीश लिया लशन के साथ आप मैं जो तयार करूंगी आपको दिखाते हूं यह फ्रॉंट केमरे से शूट हुआ है इसलिए ऐसे दिख रहा है और आप कोई कि गी यूज कर सकते हैं उसमें कोई तेस्ट का फरक नहीं आएगा अच्य लगेंगे अब आच्छी तरह से उसको चला लेना और ज्यादा ओएल्यूज करना तब तक इसको चलाना है जब देखी इनके बाद मैं देऊंगी इसमें दही और नमक पहले नमक देऊंगे यह पर नमक डाल लिया आप स्वाथ नमक डाल देंगे इसको फ्राइब करेंगे दही को हम चामस से थोड़ा साथ लोगी हलका साथ अब मैं दही को इसमें दाल देंगे अब जब तक इसको ना है ना हो जाए तब तक मैं इसको चाला के जाओंगे जब तक मेरा यह ना हो जाए तेल बहार निकर के ना आए तब तक मैं चलाते जाओंगे तेल जब तक बहार निकर के आ जाओगा तब मैं इसको छोड़ दूँगी तब तक मेरा हो चुका होगा इसका एक है जब तेल निकर के आ जाएगा आपको पता कर जाएगा यह हो चुका है और यह बहुत ही ठेस्टी होता है अब श्रीब रोटी के साथ भी दे सकते हो यह पीजा पास्ता में भी यूज़ कर सकते हो रोटी के साथ भी यूज़ कर सकते हो श्रीब आपको एक ही काम करना है जब तर आपको पता चलेगा उस ताइम जब इसका तेल छोड़ेगा तब आपको पता चलेगा और एक अच्छा सा स्मेल निकलेगा तब आपको पता चल जाएगा यह हो चुका है अभी यह हो चुके है अब मैं इसको बांद करके ठंदा कर लूँगी करके मैं बातल में घरके रख लूँगी है आजका ब्लॉप मैं यहीं परेंड कर देती हो फिर मिलती हो दूसरे ब्लॉग में जो मेरी चनल क Blue है थे ऐस को रिक्वेश्ट करते हो आप सब्सक्राइब करके जायए लाम जरूर की कि फिर में एव Р – वाय बख plus úड है